नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल समीर सिंग गाडन में और आज हम एक ऐसे medicinal plant की बात कर रहे हैं कि वो एक vegetable भी है और plant भी है medicinal plant भी है और बहुत ही बड़िया खुश्बूदार plant है आप यह देख रहे होंगे काफी लोग इसमें जानते भी होंगे कि क्या है तो थोड़ा सोचिए बाकि मैं नाम बता ही दूँगा आपको लेकिन थोड़ा सोचिए कि क्या चीज है और जो जानते हैं वो हमारे वीडियों पर कमेंट में जरूर लिखें कि यह क्या पोथा है अब इंतजार खतम हुआ मैं बता देता हूँ यह है रोजमेरी आपने सुना होगा और बहुत बारी आपने ऑनलाइन का सीड मंगा के उगाने की कोशिश की है लेकिन 99 परसेंट यह 99.99 परसेंट यह सीड उगते नहीं है क्योंकि मेरे पास काफी लोगों के कोशन आते हैं रोजमेरी या लेवेंडर के सी पी जर्मिनेट करते हैं बड़ जर्मिनेट नहीं होते तो दोस्तों मैं बता दूँ आपको कि यह मैंने कोई पौधा जो है 20 से त्यार नहीं किया है एक पौधा मैं लेकर के आया था आज से 2-3 साल पहले और आज मेरे पास जो हैं सैकड़ों पौधे हैं इसकी मैंने कि आएसे त्यार करते हैं कटिंग से 1-2 पोधे त्यार कर लेंगे आप तो मैं वह सारी टैकनीक का आपको बताऊं गा इसका सयल क्या होगा, कैसे होगा इसके बेनीफिट्स क्या है वह भी मैं दोस्तों आपको बताऊंगा तो आप बने रही है हमारे साथ और देखिए कि कैसे यह हमारे एक पौधे से पौधे हमने बनाए है देखिए गमलों में यह पूरे पूरे जो है भरे हुए है अभी और यह जो आपको दिख रहा है इतना घना घना वह कोई 2-4 पौध फ़ी हुँमामद के टेखिए दोस्तों एक पौधा है जिसकी हमने कटनग परकी करके एक बनता चला गया तो सबसे पहले हम इसके medicinal गुंड के बारे में बात कर लेते हैं कि medicinal गुंड क्या है एक तो यह एंटी एजिंग है एंटी ऑक्सिडेंट है और यह तना कॉस्टली होता है कि 5-7 स्टार में जो वाइट फूड जो आपको दिया जाता है पास्ता हो या वाइट साई पनीर है ऐसी सब्जियां जो द आना चाहिए जुडियां आपके बाडी पे नहीं आने देगा एंटी ऑक्सिडेंट देगा और बाडी में जो टॉक्सिन है आपके उसको बाया यूरेन पास आउट कर देता है दोस्तों तो आइए जानते हैं सबसे पहले हम के इसके पौधे को लगाना कैसे है फिर हम जाने रहे प्लास्टिक या इस तरह मिट्टी में लगा सकती सारे हमारे आठेंची अतनी स्काष्ट अलगा है फौर तो इसमें लगाएंगे तो यह देखे इतना रूट जो है इसको हो गया और इसको दोस्तों मैं बता दूँ तो लगभग लगभग 6 महीने हो चुके हैं इस पोधे को लगाये हुए और कटिंग इसी करके देखे किस तरह से बोशी हो गया है तो लगाने के लिए 8-10 इंची का गमला लिया हमने 8 इंची किसी भी सबजी में आफ डालेंगे तो बस्त अबको देता है डेकिन मैं एक मुठी लेंगे और इसको मिखिंग कर देए कि यह परसाथ हुई यह हमारा mixing हो गए हमारी पधे को लगने के लिए मिट्टी बिलकुल suitable है हलकी त्यार है अब हमें क्या करना है इसको कि इसको as it is या तो रिता थोड़ा सा हम जाड़ देते हैं जाड़ देखिए नए रूट जैसे बरसात होई है तो यह नई रूट से इसमें डेवलप होनी यह हमारा पौधा लगके त्यार है इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे पानी डाल करके और इसको दो चार दिन रखे तो छाया में रख लें तो यह पौधा हमारा सरवाइब कर जाएगा और ग्रोथ होनी हो जाएगी शुरू अब क्या है इसको बुशी बनाने के लिए क्य च्टर सकते हैं नए प्रऽान्स मनाने के लिए अक्यक एक काटिंग है यहां से तो खैष्य निकल के आएंगे यह एकजम्पल मैं दहता हूं आपको यह तेक यह वाली स्टेम है hijee दिखाई दे रहा जो है नंबरों ब्रांचीज भी बढ़ेंगी और जो ये कटिंग हमारे निकल रही है इससे हमारे नए पॉधे त्यार हो जाएंगे तोस्तों और पिल्कुल फ्री में रोजमेरी का पॉधा आपके घर में अपने घर में त्यार हो जाएगा और आप इसका इस्तिमाल करके सदा सदा के लिए जो है आप यंग बने रहेंगे आपके जुरिया नहीं पड़ेगी पिल्कुल एंटी अक्सिडेंट पुरा रहेगा बॉडी के अंदर बॉडी जो है चुस्त दुरुस्त मस्त रहेंगे आप तो यह देखे हैं हमने इतने काट सब परसाथ का टाइम है बहुत अच्छा आएगा सर्दियों में थोड़ा सुलो हो जाता है बचाना पड़ता है बाकी पूरी गर्मी जो है आपका पढ़िया रहता है तो इस तरह से हमने काटा अब हमें क्या करना है इसको पोदे बनाने का तरीका क्या है दोस्तों यह सकते हैं सिम्पल सा तरीका है इसका जितने पत्ते निकले इतने नोड़ है और हर नोड़ पर से जो है ये रूटिंग आपकी हो जाती है इस प्लांड की तो मेरी रोज मेरी का जो पोधा है आप बिलकुल फ्री में अपने घर में थ्यार कर सकते हैं बसते कि आपके पास एक पूरी जानकारी मैं आपको दे रहा हूँ और आप इसके साथ बने रही वीडियो के साथ जादा शेयर करिए ताके और लोगों तक भी जानकारी पहुंच सके चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें क्योंकि ऐसी जानकारी हमारी लगातार आती रहती है तो कुछ भी नहीं कर को सब्सक्राइब करना है एक रेस सेंड या बालू से भरा हुआ जो कंटेणर है वो लेना है मिट्टी में डारेक्ट ये पौधा नहीं होगा आपका तो बालू मिट्टी लेनी है कही लोगों कहते सीमेट और वह चौक पॉड़र ऐसा नहीं यह रेत लेना है रेत में जा दिया हमने और इसको ऐसे खड़ा कर दिया सिंपल सा काम है बिलकुल और ये एक महीने के अंदर आप देखेंगे कि इसकी जड़े निकल जाएंगी लगभग एक से डेड़ महीने बाद इसको आप कहीं भी शिप्ट कर सकते हैं जैसे कि मैंने अभी देखा डाला है उसको छ यार फ्री में मिल जाएगा तो देखें कुछ नहीं करना है अब आप पूछते होंगे सोचते होंगे कि क्यों अलोवेरा जेल नहीं तो रूट हर्मोन होता है बड़ रूट हर्मोन सभी को मिलता नहीं है अलोवेरा जल क्या है कि नैचूरल पौधा नैचूरल है और माईल वे में में होता है जिससे प्लांट को ग्रोथ भी जल्दी मिलती है तो ये तीनों चीजें हमारे एक एलोवेरा से हमारे नए प्लांट को मिल जाता है रूट हार्मोन का भी काम करेगा और आपका जो है एंटी फंगस का काम भी हो जाएगा उसके लिए भी केमिकल आपको नहीं लगाना है और निोटेशन भी देदेगा तो इस तरह से हमारे देखिए मिंटों में हमने जो है 20-30 पोधे कटिंग की और लगा दिया और ये दोस्तो यकीन मानिये अब जुलाई में लगाते हैं तो अगस सितम्बर में आप उधे लगाने लाइक हो जाएंगे और ये बेस्ट टाइम है आपका पोधे का क्योंकि आगे गर्मियों में लगाएंगे तो नहीं होगा आपका सर्दियों में लगाएंगे तब ही दिकत रहेगी नेट्रल सी बात है आपका जो यह पोदा है एक महीने के अंदर रूट दे जाएगा और फिर आप जितने मर्जी घर में लगाएं उसके रोज शब्जी में इस्तिमाल करें चाय में इस्तिमाल करें अब यह जो हमने निकाला है दोस्तों यह भी हमारा पेकर नहीं है इसको हम ध दाल करके बहुत ही उम्दा खुशबू इसमें से आती है दोस्तों तो धन्य बाद दोस्तों बने रहने के लिए एक बार फिर से रिक्वेस्ट करूँगा ज्यादा से ज्यादा इसको शेयर करें सब्सक्राइब कर लें चैनल को ताके नई नई जानकारी आपको मिलती रहें